हाँ तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम जानने वाले हैं पृथ्वी के प्रमुख स्थल रूप। स्थल रूप यानी कि जो जमीन बनने वाला है आकार, ठीक, या फिर स्थलाकृति, स्थल की आकृति किस प्रकार है। इनमें से सभी का डिफिनेशन जाने कि किसे पर्वत कहते हैं, किसे पर्वत श्रृंखला कहते हैं, किसे पर्वत श्रेणी कहते हैं, किसे चोटी कहते हैं, किसे घाटी कहते हैं, किसे सहायक नदी कहते हैं, किसे मुख्य नदी कहते हैं, किसे झील कहते हैं, मैदान, वितरण, डेल्टा, नदी मुहाना, जल संधि, प्रायद्वीप, तट और आपका ये द्वीप किसे कहते हैं, ठीक। सारा का सारा आज निचोड़ हम इस वीडियो में लेंगे विथ इमेज यानी कि फ़ोटो के साथ, क्योंकि जब भी हमारा दिमाग फ़ोटो के साथ किसी भी चीज़ को पढ़ता है तो उसे ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक याद रखता है। इसलिए मैं जब भी कोशिश करता हूँ स्टडी करने की तो आपको फ़ोटो के साथ ही स्टडी करवाता हूँ, ठीक। तो देखिए, सबसे पहले हम जानेंगे कि स्थल रूप। पृथ्वी में जितने भी स्थल हैं ना, यानी कि जितना भी ज़मीन है, उसे प्रमुख रूप से तीन भागों में बांटा गया है। कौन कौन? एक पर्वत, एक पठार और एक मैदान। एक पर्वत, एक पठार और एक मैदान, तीन भागों में बांटा गया है, ठीक। और सबसे ज़्यादा भागों में मैदान फैला है, ठीक। अब मैदान किसे कहते हैं? सबसे पहली बात कि मैदान किसे कहते हैं, तो पृथ्वी का वह स्थान जो समुद्र तल, ये समुद्र तल है, जितने भी ऊंचाई नापी जाती है ना सबका समुद्र तल से, किसी भी पर्वत की ऊंचाई नापी जाती है तो समुद्र तल से, ठीक। तो पृथ्वी का वह स्थान जो समुद्र तल से ज़्यादा से ज़्यादा 200 मीटर ऊंचा हो, ठीक, और जिसका ऊपरी भाग पूरी तरह से सपाट हो, उसे मैदान कहते हैं। जैसे कि ये हरा हरा जो दिख रहा है ये पूरा का पूरा मैदान है, ठीक, इसे मैदान हो गया। अब हम जानते हैं यह तो 200 मीटर ऊंचा होता है समुद्र तल से, पठार जानते हैं, ठीक। तो पृथ्वी का वह भाग जो मैदान से काफ़ी ऊंचा हो, यानी कि कुछ हज़ार तक होते हैं से लेकर कुछ हज़ार तक, ठीक, और उसका ऊपरी भाग एक मेज की भांति हो, ये ऊपरी भाग मेज की भांति हो। देखिए ये पठार है, पठार का जो है लाइनिंग बना हुआ है, ठीक। ये जो ऊपर ऊपर का पोर्शन होता है इसमें खनिज भरे होते हैं, इसीलिए अधिकांश जो पठारी भाग होते हैं वो खनिज संपदा से परिपूर्ण होते हैं। जैसे कि भारत का एक झारखंड राज्य है, वो खनिज पर संपदा जितने हैं सभी से भरा पड़ा है। क्यों? क्योंकि वह पूरा का पूरा पठारी भाग है, और ये पठारी भाग का जो ऊंचा ऊंचा पोर्शन होता है ना, ठीक, मेज की भांति जो उठा होता है, इसी सब में इसी सब में क्या होता है कि खनिज भरा हुआ होता है। जैसे वहाँ पे कोयला पाया जाता है, अभ्रक पाया जाता है, ठीक ना। तो जितने भी राज्यों में पठारी क्षेत्र पाया जाता है उन सभी में खनिज पाया जाता है। तो पठारी क्षेत्रों का एक बहुत ही ज़्यादा महत्व है, ठीक। ये हो गए पठार। अब बात करते हैं पर्वत की। तो पर्वत उस स्थान को कहते हैं जिसका तो निचला भाग चौड़ा हो लेकिन ऊपरी भाग जो है ना शंकु के आकार का होता है, ठीक, यानी कि सुई के भांति। देखिए यहाँ पे सुई के भांति बना है, हाँ, तो इसी को पूरा का पूरा को पर्वत कहते हैं, ठीक। और जो इसका सबसे ऊपरी भाग होता है, ठीक, जैसे कि यहाँ पे वाइट वाइट कलर का है, तो ये सबसे ऊपरी भाग कहलाता है पर्वत श्रेणी, ठीक। जैसे कि विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी है माउंट एवरेस्ट, जिसकी ऊंचाई आपको मालूम ही होगी 8848 मीटर है, ठीक, और बर्फ के ढके जाने से 50 मीटर हो गई है, 8850 मीटर। तो यह पर्वत श्रेणी में सबसे ऊपरी भाग, ठीक, इसे चोटी भी कहते हैं, ठीक, विश्व की सबसे ऊंची चोटी या फिर विश्व की सबसे ऊंची पर्वत श्रेणी। तो यह ऊंची श्रेणी हो गई, ठीक, और यह पूरा का पूरा पर्वत हो गया। तो पूरा का पूरा जो पर्वत है ना वो हिमालय है, सोच लीजिए। और यह जो है सबसे ऊपरी भाग उसे चोटी कहेंगे, ठीक। तो ये चीज़ हो गई। अब हम बात करते हैं पर्वत श्रृंखला। जब पर्वत एक सारे कतार में आते हैं, जैसे यहाँ पे है, फिर यहाँ पे है, फिर यहाँ पे है, फिर यहाँ पे, यहाँ पे, ठीक है। तो जब पर्वत एक सारे बहुत से कतारों में होते हैं, जैसे यहाँ पे है, ठीक, तो इसे हम श्रृंखला बनता है। इससे क्या बनता है? श्रृंखला। तो कहा जाता है संपूर्ण रूप से पर्वत श्रृंखला, ठीक, ये चीज़ हो गई। अब बात करते हैं घाटी। तो घाटी क्षेत्र अक्सर आपने जब किसी जगह घूमते होंगे तो जब पर्वतों से नीचे जाते हैं, ठीक ना, पर्वतों से नीचे जाते हैं तब उसे हम क्या कहते हैं? घाटी क्षेत्र। या फिर नीचे से ऊपर पर्वत की ओर जाते हैं, ठीक, जो रास्ता बना होता है पाथ वे, उसे हम कहते हैं घाटी क्षेत्र। वहाँ पे लिखा भी होता है कि कृपया धीरे चले, घाटी क्षेत्र है, ठीक, तो इसलिए उसे घाटी क्षेत्र कहा जाता है जो पर्वत से नीचे मैदान की ओर आते हैं, ठीक। अब देखिए हम बात कर लेते हैं झील। तो झील आपको मालूम ही होगा, जैसा कि पिक्चर देख रहे हैं यहाँ पे क्या है कि वह स्थान जो समुद्र, सॉरी, वह स्थान जो मैदान से चारों ओर घिरा हो और उसका कुछ भाग जो है, कुछ बड़ा भाग होता है और वह नदियों से आकर मिलता है, उसे झील कहा जाता है, ठीक। अब देखिए यहाँ पे मुख्य नदी और सहायक नदी समझना बहुत ज़रूरी है। क्यों? क्योंकि मुख्य नदी और सहायक नदी अक्सर हमें पूछे जाते हैं। तो देखिए ये हो गया हमारा मुख्य नदी। दो, जब दो नदी, दो या तीन नदी या फिर दो उससे ज़्यादा नदी, जो सबसे बड़ी नदी होती है, ठीक, जैसे गंगा, मान लीजिए इसे यही गंगा है, ठीक, और इसके साइड साइड जितने भी हैं छोटे छोटे नदी सब हैं, तो यह मुख्य नदी होती है। जो सबसे बड़ी नदी होती है उसे मुख्य नदी कहते हैं, और जितने छोटे छोटे नदी इसके साथ आकर मिलते हैं, जैसे यहाँ पे आगे मिला है, तो यह हो गया सहायक नदी। क्या हो गया? सहायक नदी। और ये वाला हो गया बड़ा वाला मुख्य नदी, ठीक। अब ये नदी जब समुद्र में आकर मिलते हैं, जब समुद्र में आके मिलते हैं और यहाँ पे अगर इनका कुछ भाग जो है ऐसा होता है, बनता है, समुद्र से कुछ भाग सटा होता है और जबकि कुछ भाग नदी के उस पार होता है, और बीच बीच में ये मैदान बच जाते हैं। बीच बीच में क्या बच जाते हैं? मैदान, ठीक। तो इसे हम कहते हैं डेल्टा। जैसे भारत का सुंदरवन डेल्टा है जो कि पश्चिम बंगाल राज्य में है, यह विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है, ठीक, ऐसा होता है डेल्टा। और नदी मुहाना, तो ये नदी का मुख हो गया, ठीक ना। जब समुद्र नदी से आकर मिलती है तो इसका मुख के भाग यानी कि मुंह जो होता है हमारा, समझ लीजिए, उसी प्रकार नदी का मुख का जो भाग होता है उसे नदी मुहाना कहा जाता है। अब देखिए पारियवित्र, ठीक ना, सॉरी पारियद्वीप। तो पारियद्वीप किसे कहते हैं? तो वह भाग जो कि आधा से मतलब पूरा का पूरा भाग समुद्र से सटा हो, लेकिन उसका कुछ भाग जो है मैदान से सटा हुआ हो, ठीक, ज़्यादा उसका पूरा का पूरा लगभग भाग समुद्र से घिरा हो और उसका कुछ भाग जो है मैदान से सटा हो, उसे हम पारिद्वीप कहते हैं। यानी कि यह पूरी तरह से समुद्र में विलीन नहीं होता है, ठीक, इसे हम पारिद्वीप कहते हैं। मैं आपको ठेठ भाषा में समझा रहा हूँ जिससे कि आप एकदम आसानी से समझ सकें, बिल्कुल किताबी नॉलेज नहीं। अब देखिए यहाँ पे होता है द्वीप और जल संधि। देखिए द्वीप क्या होता है कि वह भाग जो छोटा स्थान होता है, जो छोटा स्थान है और उसका चारों ओर का भाग समुद्र से घिरा हुआ हो, उसे द्वीप कहते हैं। जैसे कि अंडमान निकोबार हो गया, लक्षद्वीप होगा, मालद्वीप हो गया, ठीक, ये सभी क्या है? द्वीप है, ठीक। विश्व का सबसे बड़ा द्वीप है ग्रीनलैंड, सॉरी वो द्वीप समूह है, ठीक ना। उसी प्रकार द्वीप होते हैं। अब देखिए जल संधि किसे कहते हैं, तो दो प्रकार के संधि होते हैं, एक जल संधि और एक स्थल संधि। तो यहाँ पे हम जल संधि जानेंगे, उसके बाद स्थल संधि जानेंगे। तो ये जल संधि क्या होता है कि जब एक देश किसी दूसरे देश का जो बीच वाला भाग जल बचता है, इसमें संधि किया जाता है दोनों देश, ठीक। दोनों देशों के बीच क्या होता है, संधि, यानी कि साझा किया जाता है कि आपका इतना भाग जल हुआ, मेरा इतना भाग जल हुआ, उसे हम जल संधि कहते हैं, ठीक। दोनों देश संधि करते हैं जब जल का, तब उसे हम जल संधि कहते हैं। और जब दोनों देश की सीमाएं जिस स्थान पे मिलती हैं उसे हम स्थल संधि कहते हैं, ठीक। यहाँ से आपका ये स्थल हुआ और यहाँ से मेरा ये स्थल हुआ, जिसे आप बॉर्डर भी कहते हैं, ठीक। तो बॉर्डर लाइन, जल संधि और स्थल संधि सब कुछ समझ गए। और समुद्र, समुद्र तो मालूम ही होगा, जिसका संपूर्ण भाग जलों से परिपूर्ण होता है उसे हम समुद्र कहते हैं। और पृथ्वी का आपको मालूम ही होगा कि 75% भाग लगभग समुद्र है, ठीक। और 29% जो भाग है वह क्या है, स्थल भाग। तो सारा का सारा निचोड़ इसी में था। अब जैसे ही कुछ भी फिर पिक्चर मिलता है मैं आपके सामने लाता रहूँगा। Thank you, अपना स्वास्थ्य का ख्याल रखिएगा।